हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम आपसे Defence Research and Development Organisation में निकली हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से निकली हुई वैकेंसी है। इसमें पोस्ट का नाम Junior Research Fellow यानी कि JRF रखा गया है और इसमें टोटल छः तरह की वैकेंसीज निकाली गई हैं। इन छः वैकेंसीज में electronics and communication engineering, applied electronics, opto electronics, instrumentation and photonics की वैकेंसी, तीसरी है computer science engineering, चौथी है mechanical engineering, पांचवी है chemical X, rubber technology, polymer technology, nano technology, chemistry, applied chemistry, polymer chemistry and polymer science and material science. और इसमें छठवीं है metrology and physics and applied physics के कैंडिडेट इस फॉर्म को नहीं, इसमें इतनी वैकेंसीज निकाली गई हैं। अब बात करते हैं कि इसमें कितनी वैकेंसीज निकाली गई हैं, तो इसका अभी निर्णय नहीं आया है कि इसमें कितनी वैकेंसीज निकाली जाएंगी, लेकिन इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है। इस वैकेंसी में फ्रेशर्स इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें किसी भी तरह का एक्सपीरियंस का मांग नहीं किया गया है। इसमें 31,000 की सैलरी रखी गई है और इसकी जॉब लोकेशन कोची की रखी गई है। ये इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इसमें क्वालिफिकेशन एजुकेशन की, तो इसमें B E, B tech, M E और एम टेक की जिन्होंने फर्स्ट डिवीज़न से M E M tech complete किया हो तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। साथ ही में नेट और जेट की जिन्होंने क्वालिफाइड किया हो। इसे mechanical, computer science and engineering, computer engineering, opto engineering, applied electronics, E C E, chemical engineering, rubber technology के कैंडिडेट भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इसमें वो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं जिसने एम एस सी कंप्लीट किया हो। अब बात करते हैं कि इस वैकेंसी में एज लिमिट कितनी रखी गई है, तो इस वैकेंसी में मिनिमम 28 साल की एज लिमिट रखी गई है और इसमें सिलेक्शन प्रोसेस का मेथड वो इंटरव्यू, ऑनलाइन इंटरव्यू के थ्रू लिया जाएगा और इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हो सकती है। अब बात करते हैं दोस्तों कि इसकी लास्ट डेट क्या है फॉर्म को फिल करने की, तो इसकी स्टार्टिंग डेट चा-, चार ग्यारह दो हज़ार बीस रखी गई है और आप इस फॉर्म को स्टार्टिंग डेट के 30 दिन बाद तक फिल कर सकते हैं, यानी कि इसकी लास्ट डेट 4 दिसंबर 2020 तक की रखी गई है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप इस फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। नहीं तो आप इस फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। Thank you for watching.